Hello students, welcome to the class. आज हम डिस्कस करेंगे आपके HP TGT COMMISSION के जो 2018 के पेपर में REASONING के जो सवाल पूछे गए थे वो सारे मैं आज आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। तो कुल मिलाकर 10 सवाल हैं आपके 2018 के पेपर के REASONING के, तो वो क्वेश्चन आज हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए, सबसे पहला सवाल जो आपका आया था एनालॉगी, एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये आपका। As flower is related to petal, in the same way book is related to dash. तो पहले आपको देखना है कि फ्लावर और पेटल का आपस में क्या रिलेशन होता है। तो फ्लावर में पेटल होती है, ठीक है, पेटल जो पंखुड़ी आप जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो फूल में, एक फूल में खूब सारी आपको पंखुड़ी दिखती है, ठीक है। तो बुक में क्या होते हैं, बुक में होते हैं पेजेस, ठीक है। तो आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। इस सवाल का सही जवाब है ए ऑप्शन। अगला सवाल, which of the following is different from the rest. अगला सवाल है ऑड वन आउट का। तो आप देख सकते हैं इन चार ऑप्शंस में ऑड वन आउट कौन सा है। तो अगर आप नंबर्स देखो, ये सारे के सारे क्या हैं, परफेक्ट स्क्वायर। जैसे कि 144 12 का स्क्वायर होता है, 169 भी आपका परफेक्ट स्क्वायर है, 256 जो है वो भी आपका परफेक्ट स्क्वायर है, पर 288 आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है। तो एक परफेक्ट स्क्वायर के रूल से ही आपको पता लग गया कि ऑड वन आउट इसका कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो देखो ये दो चैप्टर्स जो है ना, एनालॉगी और ऑड वन आउट, सिर्फ 2018 नहीं, हर पेपर में आप देख सकते हो। एनालॉगी का सवाल भी आपको मिलेगा और ऑड वन आउट का भी मिलेगा। वही सिमिलर से कुछ गिनती के चैप्टर हैं जो आपके हर पेपर में आते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अब ये ध्यान से देखने वाला है, उसने बोला कि how many letters are there between eighth letter from the left, ठीक है, जो लेफ्ट से आठवां लेटर है और जो सेवेंथ लेटर है राइट से, उनके बिटवीन, उनके बीच में कितने लेटर्स है ये पूछा जा रहा है। तो चलिए eighth letter from the left और दूसरा seventh letter from the right. तो एट्थ फ्रॉम लेफ्ट तो हमें पता है कौन सा होता है, ठीक है, वो एच है। अब ये जो बोल रहा है कि seventh letter from the right, इसको भी हम लेफ्ट में ही कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि हम समझ पाए। तो अगर मुझे किसी भी अल्फाबेट की लेफ्ट वाली पोजीशन पता है, राइट वाली निकालनी है, या राइट वाली पता है लेफ्ट वाली निकालनी है, तो हम 27 से माइनस करते हैं, क्योंकि किसी भी अल्फाबेट की लेफ्ट और राइट वाली पोजीशन को ऐड करके 27 आता है, ठीक है। तो अगर मुझे राइट वाली पता है, लेफ्ट वाली कैसे पता लगेगी, 27 माइनस कर दीजिए राइट की पोजीशन। तो बस फिर 27 माइनस 7 अगर हम करेंगे तो ये कितना आ जाएगा? बीस। और ये बीस जो पोजीशन आई है ये कहाँ से आई है? ये आई है लेफ्ट से। तो एक तरह से वो आपसे ये पूछ रहा है कि जो अल्फाबेट लेफ्ट से आठवें नंबर पे है और जो अल्फाबेट लेफ्ट से बीसवें नंबर पे है उनके बीच में कितने लोग हैं, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे? हाँ जी, अच्छा सवाल है। तो सीधा बीस में से माइनस एट और माइनस वन कर दो, मतलब बीस अल्फाबेट्स में से शुरू के आठ माइनस किए क्योंकि हमें बिटवीन के बताने हैं। अब शुरू के आठ माइनस करके बाकी जो बच रहे हैं उसमें बीसवा भी आ रहा है, बीसवा नहीं बताना क्योंकि बिटवीन का मतलब बीसवा नहीं गिना जाएगा, उसकी वजह से हमने माइनस वन किया। तो बीस में से अगर आप नौ घटाते हो तो आंसर आपका कितना आएगा? ग्यारह, जो कि आपको गिवन है ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी। तो उम्मीद है आपको पता लग रहा है। देखो अगर आपके सवाल जो है ना, ऐसा नहीं होता सारे ही मुश्किल है या सारे ही आसान है, एक दो सवाल अच्छे खासे होते हैं सोचने वाले, बाकी बाकी सवाल जो है वो आपके आसान ही होते हैं, ठीक है। ओवरऑल अगर आप देखो सेम लेवल हर सवाल का नहीं होता। तो पिछले दो तो आसान थे, है ना, बट ये वाला थोड़ा सा था सॉल्व करने वाला, जिसको कंसेप्ट पता है वही कर पाता। चलो आगे बढ़ेंगे अब हम अगले सवाल की तरफ। उसने बोला कि how many meaningful English words can be formed with the third, fifth, seventh and ninth. ठीक है, वर्ड आपके सामने क्या है? डाउनग्रेडेड। ठीक है, तो इसमें आपको बताना है कि जो थर्ड है, जो फिफ्थ है और जो सेवेंथ है और जो नाइन्थ है, यानी डब्ल्यू, जी, ए और ई, ये इन अल्फाबेट्स की तरफ इशारा कर रहे हैं और इनसे कितने मीनिंगफुल वर्ड्स बन रहे हैं। तो देखो कितने मीनिंगफुल वर्ड्स बन रहे हैं, तो देखो इससे एक ही मीनिंगफुल वर्ड बनता है जो कि कौन सा है? वेज। तो आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। अगर आप देखो और कोई वर्ड नहीं बनता, इनकी पोजीशन को कुछ आगे पीछे करके अगर आप ट्राई भी करते हैं ना, और कोई वर्ड ही नहीं बन रहा। तो आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल कोडिंग डिकोडिंग। हर पेपर हर बार आपको दिखेगा कोडिंग डिकोडिंग का सवाल। ये analogy, odd one out, coding decoding, ऐसे से ये अल्फाबेट्स, इसके सवाल आपको हर बार मिलेंगे, ठीक है, और इस बार भी मिलेंगे। तो चलिए इसको ट्राई करेंगे। If water Is written as Y C V G T. तो W से Y कैसे आता है? प्लस टू करके। A से C कैसे आता है? प्लस टू करके। T से V प्लस टू, E से G प्लस टू, R से T प्लस टू। तो सारे के सारे ये प्लस टू हो रहे हैं। तो अब हमें ये पूछा जा रहा है, क्वेश्चन ध्यान से देखिए, then what is written as, वो ये नहीं पूछ रहा कि एच के टी जी का आंसर क्या है, वो पूछ रहा है एच के टी जी किसका आंसर है। तो चलिए देखते हैं कि एच के टी और जी आपका फिर किसका आंसर है। तो उसके लिए हमें अगर यहाँ से यहाँ आने के लिए आपका प्लस टू हुआ है तो वापस जाने के लिए आपका माइनस टू होगा। तो माइनस टू आपने करना है, तो एच एट होता है, एट माइनस टू कितना होगा? सिक्स, और सिक्स का मतलब एफ, जो आपको एक ही ऑप्शन में मिल रहा है, आगे कुछ सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। हमें एक बारी में ही पता लग गया कि इसका आंसर जो है वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो सारों में माइनस टू करिए, के ग्यारह टी ट्वेंटी जी सेवन, ठीक है, माइनस टू करके नाइन आ गया, माइनस टू करके अठारह आ गया, माइनस टू करके फाइव आ गया। तो आंसर आपका है इसका ऑप्शन नंबर बी। ओके, तो बहुत आसान सा सवाल था ये वाला। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, जो कि है रैंकिंग के चैप्टर से। ये भी मतलब ये पक्के वाले चैप्टर मान के चलो, ये रैंकिंग, ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन, ठीक है, coding decoding, alphabets, analogy, odd one out, ये चैप्टर्स है जिनसे आपके सवाल आते ही आते हैं। बाकी इसके अलावा भी कुछ चैप्टर्स है बट ये कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, Sohan ranks seventh from the top. अभी मैंने आपको एक रैंकिंग का अल्फाबेट्स में फॉर्मूला बताया था, मैं आपको अच्छे से बता रही हूँ कि किसी भी अल्फाबेट की जो लेफ्ट वाली पोजीशन है प्लस उसी की जो राइट वाली पोजीशन है, उसमें अगर आप माइनस वन करते हैं तो आपको पता लग जाएगा कि आपकी टोटल वैल्यू क्या है। तो position from left plus position from right minus one equal to total, ठीक है, ये यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है, कि किसी भी अल्फाबेट की लेफ्ट और राइट वाली पोजीशन को अगर आप ऐड करोगे तो माइनस वन करके आपको टोटल मिल जाएगा। तो यहाँ सोहन की पोजीशन भी आपको टॉप से दी हुई है सेवन, बॉटम से दी है ट्वेंटी सिक्स, तो माइनस वन कर दो और इसको सॉल्व करिए, आपको आपका आंसर जो है वो मिल जाएगा। तो ट्वेंटी सिक्स प्लस सेवन कितना होता है, थर्टी थ्री, उसमें माइनस वन किया तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, option number B that is thirty two. इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन। ओके।
चलो अगला सवाल ब्लड रिलेशन। अभी मैं बता ही रही थी आप सबको कि ब्लड रिलेशन एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो आपके सामने है सवाल। तो देखो उसने पूछा कि पॉइंटिंग टुवर्ड्स अ बॉय, एक बॉय की तरफ इशारा करते हुए बोला किसने? वीना ने बोला। Veena said he is the, पहले तो ही कौन है जिस बॉय की तरफ इशारा किया जा रहा है, उसके बाद इज का मतलब क्या है? इक्वल, और आगे जो ये आपका सारा है ये आपकी राइट हैंड साइड है जिसको आपने स्पीकर के कंटेक्स्ट में सॉल्व करना है, ठीक है। तो वीना ने बोला, तो माय ग्रैंडफादर, खुद को वीना एज्यूम कर लीजिए, आपके ग्रैंडफादर यानी आपके दादाजी। जब वो बताएगा नहीं कि पेटर्नल है कि मैटरनल है, हम बाय डिफॉल्ट पेटर्नल ही मानते हैं, यानी अपने फादर साइड के रिलेशंस मानते हैं। तो आपके दादाजी का ओनली सन, यानी वो कौन हुए? आपके पापा, और आपके पापा का बेटा। तो आपके पापा का जो बेटा है वो आपका भाई लगेगा, है ना। तो यानी बॉय जो है वो आपका भाई है और आप कौन हो? स्पीकर, यानी वीना का ब्रदर। तो उसने पूछा कि how is that boy related to Veena, तो जो बॉय है वो वीना का क्या लगता है? ब्रदर लगता है। तो आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। इस सवाल का सही जवाब है बी ऑप्शन, राइट। अब देखिए जैसा कि मैं बोल रही थी डायरेक्शंस भी आ गया, वही जो मैंने आपको नाम बताए वही सवाल है। कौन सा alphabet, coding decoding, blood relation, direction, analogy, odd one out, है ना। चलो, if south west becomes north, उसने बोला, अब देखो इसको हम कैसे करेंगे। उसने बोला if south west becomes north, तो साउथ वेस्ट से नॉर्थ पे अगर आपको आना है, ये कितनी डिग्री बन रही है? ये 45 है और ये 90 है और ये आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहे हो, ठीक है। यानी साउथ वेस्ट को अगर नॉर्थ बोला जा रहा है तो वो 135 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेशन से हो रहा है, ठीक है, ओके। चलिए उसके बाद उसने बोला then what will north east be called. अब नॉर्थ ईस्ट कहाँ पे है? <coughs> ये है आपका नॉर्थ ईस्ट, तो आपने इसको भी 135 डिग्री क्लॉकवाइज आगे टर्न करना है, तो ये कौन सी डायरेक्शन आ जाएगी आपकी? ये कौन सी डायरेक्शन आ जाएगी? साउथ। तो इस सवाल का सही जवाब होगा option number C, that is south. Okay, चलो अगला सवाल कैलेंडर का। अब कैलेंडर भी इंपॉर्टेंट है बट कई बार नहीं भी देते, बट वही है ना कि सिलेबस में तो बहुत कुछ है, है ना। तो जो सात चैप्टर मैंने आपको गिनवाए हैं उसके अलावा जो आ रहे हैं क्वेश्चन वो आगे से कोई भी चैप्टर हो सकता है। तो चलिए आसान है। उसने बोला अगर आज वेंसडे है, तो 84 डेज के बाद क्या होगा, ये उसका सवाल है। तो आप पता करिए 84 डेज में कितने ऑड डेज हैं। तो 84 को अगर मैं 7 से डिवाइड करूं, 7 1 7, 7 2 14, रिमाइंडर कितना बच रहा है, 0। यानी वेडनेसडे में हमें कितना ऐड करना पड़ेगा, 0 ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ऑड डेज ही कितने आ रहे हैं, 0। तो बस फिर आंसर आपका क्या आ जाएगा, वही वेडनेसडे, यानी ऑप्शन नंबर सी। तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, राइट। चलो आगे बढ़ेंगे। आखिरी सवाल आज के सेशन का, 2018 में जितने भी सवाल थे REASONING के वो सारे मैंने आज डिस्कस किए हैं और उन्हीं सवालों का ये है आपका आखिरी सवाल जो कि मैथमेटिकल REASONING है। अब देखो आप में से कहीं इसमें इक्वेशन बनाओगे कि age of father is thrice of his son, father is equal to three S, फिर, अ, F plus S is equal to forty eight, equations बना के पूरा प्रॉपर कैलकुलेट करोगे, आंसर सही आएगा, गलत नहीं है, ठीक है। बट यहाँ पे आप इसको ऑप्शन से भी कर सकते थे। ऑप्शन से किस तरह से, ये देखिए, देखो उसने पूछा है कि what is the age of father. आपको पता है कि जो फादर की एज है, फादर की एज के, फादर की एज 3 गुना उसके सन के है, तो फादर की एज जो है वो one third of, uh, sorry one third नहीं, अगर मैं पूछूँ कि सन की एज क्या होगी तो वो वन थर्ड ऑफ फादर की एज, और फादर और सन दोनों की एज का सम जो है वो 48 है, ठीक है। ऑप्शन एक एक चेक करेंगे, जैसे कि पहला ऑप्शन है 30 इयर्स, तो अगर 30 इयर्स फादर है, अगर फादर 30 है तो सन कितना होगा, इसका वन थर्ड करो, इसका वन थर्ड हो जाएगा 10, तो इनको ऐड करके तो 40 आ रहा है। हमारा तो दोनों एजेस का सम जो है वो 48 होना चाहिए, ठीक है। तो पहला ऑप्शन ये वाला है गलत। अब यहाँ पे अगर फादर की एज 32 है, इसका अगर आप वन थर्ड करते हो तो ये तो डिविजिबल ही नहीं है, पॉइंट्स में आ रहा है, ये गलत हो गया। 36 अगर फादर की एज है तो अगर आप इसका वन थर्ड करते हो वो सन की एज है, तो इसका वन थर्ड कितना होगा, 12, और इनको ऐड करके आपका 48 भी आ रहा है, तो पूरी इक्वेशन यहाँ पे वेरीफाई हो रही है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो अब आपने इन 10 सवालों में क्या समझा? देखो 3-4 सवाल बहुत आसान थे, बट बाकी सवाल जो थे वो ऐसे थे जो आपको अगर अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होगा तभी आप कर पाएँगे। तो 10 सवाल बहुत होते हैं, देखो देखो 10 नंबर कम नहीं होते, REASONING के 10 सवाल हैं, तो अगर आपके 10 के 10 जो हैं पूरे 100% आप स्कोर कर पाओ तो आपको ओवरऑल पेपर में बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलता है, ठीक है। तो एंड में मैं आप सबको बताना चाहूँगी कि हमारा जो है कोर्स जो है H P T G T medical, H P T G T commission का नॉन मेडिकल या फिर H P T G T commission का आर्ट्स एंड कॉमर्स, ठीक है, इसका जो न्यू बैच है वो स्टार्ट हो रहा है बीच, अ, 20 मार्च 2023 से। तो अगर आप इन कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं ताकि आप अपना टीजीटी का पेपर जो है वो इस बार क्लियर कर दो, ठीक है, ताकि अच्छे से आपकी तैयारी हो जाए, सारा कुछ हम आपको अच्छे से प्रोवाइड करेंगे, नोट्स, क्लासेस, एक्सपर्ट फैकल्टी, सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा ताकि जितने भी स्टूडेंट्स हमारे पास होंगे सबका रिजल्ट जो है वो पॉजिटिव आए, सबका एग्जाम जो है वो क्रैक हो, ठीक है। तो इसीलिए ये हमारा जो बैच है, अगर आप चाहते हैं ज्वाइन करना, 20 मार्च से शुरू हो रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको सारी डिटेल्स दी हुई हैं ताकि आप हमें कांटेक्ट कर सको और इस बैच में एडमिशन ले सको। तो लास्ट में मेरी आप सबको रिक्वेस्ट है कि इन सेशंस को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर किया करो। Okay students, thank you so much.